हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज मैं आप सभी को कराने वाला हूँ काल यानी टेंसेस। सो पहले ही बता देता हूँ कि इसकी जो पीडीएफ फाइल है इस प्रेजेंटेशन की, वो मैंने डाली हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर उस लिंक पर क्लिक कर कर डाउनलोड कर सकते हैं। सो काल को हम इंग्लिश में टेंसेस कहते हैं, ये मैंने बता दिया। अब हम शुरू करते हैं परिभाषा के साथ। अच्छी तरह से मैं आप सभी को समझाऊंगा। सो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना एंड इस वीडियो को कर देना लाइक। सो काल का मतलब समय है। समय के अनुसार क्रिया जो रूप लेती है उसे काल कहा जाता है। अब देखो, काल का सीधा सीधा ही जो मतलब होता है वो समय के ऊपर होता है। सो जो समय, जैसे कि अगर इस टाइम का समय चल रहा हो, आगे आने वाला समय या पीछे बीता हुआ समय, उसके अनुसार जो क्रिया यानी हमारे वर्ब जो रूप सक, ले सकती है उसे हम काल कह देते हैं। सो काल मेनली तीन प्रकार के होते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है काल तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले काल के बारे में हम बात करते हैं वर्तमान काल। सो जब चलते हुए समय की बात हो उसे वर्तमान काल कहते हैं, यानी जो समय अब चल रहा है उसे हम वर्तमान काल कह सकते हैं। जैसे अगर हम एक सेंटेंस देखें, इसके एग्जाम्पल में दो सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। मैं आग सेंक रहा हूँ, यानी इसी टाइम की बात हो रही है, मैं अब सेंक रहा हूँ, पहले नहीं या भविष्य में नहीं सेंकूंगा, अभी की बात हो रही है। राम नाच रहा है, अब राम भी अभी नाच रहा है। आगे है भूतकाल। भूतकाल होता है जब बीते समय की बात हो उसे भूतकाल कहते हैं, यानी जो समय बीत चुका है, जो समय बहुत ही पहले था या कुछ समय पहले की बात है। सो जैसे अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर लें, वह नाच रही थी, सो वो पहले नाच रही थी, अब नहीं नाच रही है, भविष्य में नहीं नाचेगी। सागर को तैरना आता था, पहले सागर को तैरना आता था, अब की बात नहीं हो रही है, अब चाहे आता हो चाहे ना, लेकिन पहले आता था। सो आगे है भविष्य काल। अब आने वाले जब आने वाले समय की बात हो उसे भविष्य काल कहते हैं, यानी जो समय आ रहा हो, अभी वो समय आया ना हो। जैसे कि मैं नाचना सीखना चाहूँगा, कि मैं अभी के लिए तो नाचना सीखना नहीं चाहता, लेकिन चाहूँगा ज़रूर। सागर कल को गेम खेलेगा, यानी सागर कल को गेम खेलेगा, आज नहीं खेल रहा है, कल को खेलेगा। सो आज की वीडियो को इतना ही, मैं आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.